जोहार साथियों, आज हम लोग फिर से अठारह सौ की क्रांति को देखने वाले हैं और ये इस वीडियो का तीसरा पार्ट है और अंतिम पार्ट है वैसे, इसमें ख़त्म हो जाएगा वैसे, ठीक है। और इसमें हम लोग सिंह संथाल परगना देख चुके थे, हजारीबाग देख चुके हैं, रांची में देख देख चुके हैं, सिंहभूम भी देख चुके हैं, अब सिर्फ़ पलामू देखना बचा हुआ था। पलामू देखना है और उसके परिणाम वगैरह देखना है वैसे, ठीक है। ज़्यादा लंबा भी नहीं होगा वैसे ये वीडियो, ठीक है। तो पलामू में जो विद्रोह किया था, यहाँ पे आपका दो तरह का आदिवासी लोग विद्रोह किया था मुख्यतः। एक था आपका भोक्ता लोग और दूसरा है कि आपका चेरो लोग, ठीक है। अब क्वेश्चन होगा भोक्ता लोग कौन है? तो भोक्ता लोग भी जो एक खरवार आदिवासी है तो खरवार का ही एक पार्ट है, एक भाग है, ठीक है। तो एक तरह से मान सकते हैं कि ये लोग खरवार ही था वैसे, ठीक है। तो एक खरवार हो गया या भोक्ता हो गया या फिर एक चेरो हो गया, ठीक है। ये दो जनजाति लोग मिलके यहाँ पे आंदोलन किया था, ठीक है। और बाकी यहाँ पे ये लोग का जो भोजपुर का जो या जो जगदीशपुर का जो कुछ आंदोलनकारी कहिए तो वो लोग भी आके ये लोग का साथ दिया था। कौन दिया था, कैसे दिया था, अभी देखेंगे इसी क्रम में, ठीक है। तो यहाँ पे जो आंदोलन का जो शुरुआत किया था, तो शुरुआत करने वाला था आपका नीलांबर और पीताम्बर, और ये लोग भोक्ता लोग, सरदार लोग था वैसे, ठीक है। और ये लोग आंदोलन इसलिए शुरू किया था क्योंकि इसके जो नीलांबर पीताम्बर के जो पिता थे, ठीक है, उनका मौत हो गया था, ठीक है। और मौत कैसे हुआ था कि उनका निर्वासन में मौत हुआ था। तो निर्वासन क्यों होगा, मतलब उस इलाके में कुछ कर रहे हैं तो अंग्रेज़ लोग पर निर्वासन उसे देश निकाला टाइप का चीज़ होता है, वैसा चीज़ है ये, ठीक है। और उसमें से पिता को ही नहीं मिला था, पीताम्बर को भी देश निकाला मिला हुआ था, ठीक है। तो उसके पिता कहाँ गए थे ये तो बुक में नहीं मिलता है। पीताम्बर आपका रांची आया हुआ था, ठीक है। जब पिता का मौत का खबर सुनता है तो पीताम्बर लौट के वापस पलामू चला जाता है। फिर दोनों भाई वहाँ पे निर्णय लेता है कि हाँ वो लोग अंग्रेजों के विरुद्ध वो लोग विद्रोह को छेड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए लोग भोक्ता बंधु भी कहते हैं वैसे, क्योंकि भोक्ता था तो भोक्ता बंधु है वैसे, ठीक है। और उसके बाद होता है कि जब ये लोग विद्रोह कर देता है तो भी एक चेरो लोग का एक सरदार था, ठीक है, उसका नाम था आपका भवानी बख्श राय, ठीक है। भवानी बख्श राय, तो माँ भवानी से आराम से याद रहेगा, भवानी बख्श राय, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो भवानी बख्श राय भी ये लोग को साथ देता है, ठीक है। तो भवानी के बख्श राय के बारे में दो चीज़ यहाँ पे ये है। एक चीज़ तो है कि ये जो चूड़ामन राय था, उस समय का चेरो राजा जो था, उसी का एक रिश्तेदार था आपका भवानी बख्श राय, पहला चीज। दूसरा, इसके पास एक बड़ा सा सेना था, और सेना तो कुछ तो इसका अपना था, और कुछ है कि जो चतरा में जो विद्रोही लोग हार गया था, उसमें से कुछ सेना उसके सेना में जाके शामिल हो गया था, ठीक है। तो दोनों तरह का सेना है इसके पास, और ये उस सेना के साथ जाता है और विद्रोहियों के साथ ये लोग मिल जाता है, ठीक है। और फिर ये लोग वहाँ पे विद्रोह शुरू कर देता है। और विद्रोह में बेसिकली लोग का दो इलाका था, एक था वो दो गढ़ गढ़ टाइप का कह लीजिए, एक आपका चेमो था और एक सनैया था, दो गांव था। वहाँ पे ये लोग का अपना एक इलाका टाइप का बना हुआ था, और इस इलाका को इसको भोक्ता क्षेत्र भी कहा जाता था वैसे, ठीक है, भोक्ता क्षेत्र।
उसके बाद है कि जब ये लोग विद्रोह को करता है, करने के बाद शुरुआत हो गया, उसमें बाद वो लोग होता है कि ये लोग एक चुड़ामन राय की विधवा पत्नी थी, उसके पास कुछ तोप था, ठीक है, तो तोप को आके ये लोग छीन के ले आता है, ठीक है, तो मांगा होगा नहीं दिया होगा तो छीन लिया, ठीक है, पहला चीज। दूसरा, ये लोग एक शाहपुर नाम का एक थाना था, वहाँ पे वो लोग जाके अटैक करता है और थाना पे अटैक जब करता है तो वहाँ का कुछ लोग को मारता है और ये वहाँ का जो दरोगा था वो भाग के चला जाता है। और भाग के कहाँ जाता है तो भाग के चला जाता है आपका एक एक था आपका राजहरा, आपका राजहरा नाम का जगह है आपका पलामू में ही। तो वहाँ पे एक कोयला का खान था, ये कंपनी था, बंगाल कोल कंपनी है, वहाँ पे एक कोयला का खान था, वहाँ पे जाके दरोगा छुप जाता है। तो आंदोलनकारी लोग जाता है वहाँ पे, वहाँ पे अटैक करता है और वहाँ पे आग जला उला देता है और वहाँ पे कुछ क्या कहते हैं, कुछ मार्केट भी मचाया है वैसे, ठीक। और फिर उसके बाद होता है कि ये जो ये जो विद्रोही लोग था वो लोग एक और जमींदार था उसको जाके घेर लेता है। वो जमींदार था आपका रघुवर दयाल सिंह, ठीक है, रघुवर दयाल सिंह नाम का एक जमींदार था, उसको जाके वो लोग घेर लेता है, ठीक है। तो घेर तो लेता है लेकिन वो जमींदार भाग जाता है वहां से, क्योंकि पहले से पता था उसको, अंदाजा था, वो भाग लेता है, लेकिन उस गढ़ को लोग घेर के रखा हुआ था। जब वहां पे रखा हुआ था तो उसको बचाने के लिए एक अंग्रेज जाता है वहां पे, अंग्रेज अधिकारी जाता है बचाने के लिए, लेकिन उसको भी वो लोग वहीं पे घेर लेता है। और जब घेर लेता है तो बाहर से मदद को मंगाता है। तो मदद कहाँ से आता है, तो मदद आता है कि सासाराम का सेना लोग आता है और यहाँ से लोग को छुड़ाता है। पहला ही लोग को छुड़ाया, ठीक है। और दूसरा चीज़ है कि जब यहाँ पे इतना सारा सेना को देख लेता है तो जो चेरो सरदार लोग ये लोग का साथ दे रहा था, तो कुछ लोग उससे निकल के आ जाता है और आपको अंग्रेजों का साथ देना शुरू कर देता है, ठीक है। तो जब साथ देने लगता है तो इसी बीच में एक चीज़ और हुआ था कि जो विद्रोही लोग पलामू का किला को अपने कब्जा में ले लिया था, ठीक है। दो बड़ा कांड किया, एक तो जो खान भी अटैक किया था और दूसरा किया आपका ये पलामू किला पे अपना कब्जा कर लिया है। तो पलामू किला पे जब कब्जा कर लिया तो वहां से भी अंग्रेज लोग लोग को भगा देता है। तो उसके बाद फिर जो विद्रोही लोग है तो आपका भोक्ता जो क्षेत्र कर रहे हैं, जो नीलांबर पीताम्बर के जो अपना दो गढ़ टाइप का बना के रखा हुआ था, एक चेमो में और एक सनैया में, दो गांव था, अगल बगल का गांव था। ये जो उत्तरी कोयल नदी है उसके बगल में ये दोनों गांव है वैसे, ठीक है। तो वहां पे ये लोग अपना गढ़ बना के रखा हो, तो यहाँ से भी खदेड़ देता है आपका अंग्रेज लोग यहाँ से। तो अब ये लोग क्या करता है कि जो शाहपुर का जो आपका शाहबाद का कहिए, शाहबाद शाहबाद का आपका जो विद्रोही था वो लोग को संपर्क करता है और वो लोग को लेटर लिखता है ये लोग कि तुम लोग आके हम लोग का मदद करो, ठीक है। तो वहां से मदद आता भी है, ठीक है। वहां से आपका दो नेता आता है आपका वहां से, ठीक है। एक तो सीधा राम आता है, नहीं एक तो सीधा सिंह आता है, और की उसका नाम दिखा देते हैं वैसे। हम्म, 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 सीधा सिंह है एक और एक एक राम बहादुर सिंह है, ये दो लोग आता है यहाँ पे, सीधा सिंह और राम बहादुर सिंह, ये दो आदमी आता है ये लोग का मदद करने के लिए, ठीक है। तो सीधा सिंह को ऐसे भी निकाल सकते हैं, यहाँ से सीधा, यहाँ से राम, तो सीधा राम कर सकते हैं, ठीक है। तो भगवान राम कहाँ पे थे? तो सिंहभूम में, ठीक है, जो कि एक कोड निकाले थे। और यहाँ पे कौन है, कैसा राम है? तो यहाँ सीधा राम है, ठीक है, जो कि यहाँ से निकल रहा है। और यहाँ से जो आप जो विद्रोही जो आया था शाहाबाद से, तो शाहाबाद से करीब 1100 के आसपास विद्रोही आ जाता है। और आने के बाद तो छापामार युद्ध नीति को अपनाते हुए लोग मतलब युद्ध करता है अंग्रेजों के साथ और पलामू पे कब्जा कर लेता है, ठीक है। जो वहां से आदमी लोग मदद का आया था और कुछ यहाँ वाला मिलके लोग क्या किया, पलामू पर पलामू जो टाउन था उस पर कब्जा कर लेता है। इससे पहले क्या हुआ था, तो पलामू किला पे ये लोग कब्जा किया था। अब क्या कर रहा है कि पलामू टाउन पे ये लोग कब्जा कर लेता है, ठीक है। लेकिन फिर अंग्रेज लोग फिर आ जाता है और ज़्यादा संख्या में। जब अंग्रेज लोग आ जाता है तो कुछ और काफ़ी सारा चेरो लोग और छोड़ देता है और सब अंग्रेजों का साथ देने लगता है। अब जब लोकल मदद ये लोग को मिलना शुरू हो जाता है तो जाहिर है कि ये लोग का जितना गुप्त ठिकाना ये है वो सब पता चलना शुरू हो जाता है। जब पता चल जाता है तो उसी में एक चीज़ हुआ था कि आपका नीलांबर पीताम्बर एक गो अपने गुप्त इलाका में अपना अपना परिवार के साथ भोजन कर रहा था। भोजन कर रहा था तो गुप्तचर लोग सूचना दे देता है, तो अंग्रेज लोग लोग घेर लेता है। जब घेर जाता है तो उसके बावजूद ये लोग हिम्मत नहीं आता, नीलांबर पीताम्बर वो उन लोग अंग्रेजों पे अटैक करता है। जब देख लेता है कि अब अब तो अब मर जाएंगे वगैरह, तो फिर ये लोग सरेंडर कर देता है, आत्मसमर्पण कर देता है। और आत्मसमर्पण कर देता है तो ये लोग अरेस्टिंग हो जाता है। और अरेस्ट होने के बाद फिर ये लोग को लेस्लीगंज ले जाया जाता है और लेस्लीगंज में नीलांबर और पीताम्बर को फांसी दिया जाता है, ठीक है। लेस्लीगंज वो जगह था जहाँ पे ये लोग का फांसी दिया गया था, ठीक है। देख लेते हैं इसको यहाँ पे ये हम्म एक चीज और है इसमें वैसे, ठीक है, कि जब फांसी दिया जा रहा था तो पीताम्बर का रस, जो फांसी वाला रस्सी वो टूट जाता है, टूट जाता है तो नीचे गिर जाता है। तो फांसी के नियमों के विरुद्ध उसको दोबारा लटकाया गया और दोबारा फांसी दिया गया था, ठीक है। पहला एक और चीज था वैसे कि जब विद्रोही लोग आया था तो जो बाबू अमर सिंह था, कुंवर सिंह का भाई अमर सिंह है, बाबू अमर सिंह, तो वो भी गढ़वा तक पहुंचे थे वो, ठीक है। वो पलामू तक नहीं आए थे, वो गढ़वा तक सिपाही थे। मे भी क्वेश्चन आए कि जो बिहार से कौन आया था, ये तो उसमें एक ऑप्शन आ सकता है कि अमर सिंह, तो वो आपका अमर सिंह आया था वहां से, ठीक है। तो ये था आपका जो बाहर से मदद आया था यहाँ पे, ठीक है। और बाहर से ये लोग एक और मदद मिला था कि जो आपका छत्तीसगढ़ में भी आपका जसपुर है, तो जसपुर से भी नीलांबर पीताम्बर को मदद मिला था। तो बाहर से लोग दो जगह से मदद मिला था, ठीक है। तो नहीं हाँ एक तो कि जो शाहाबाद का विद्रोही लोग मदद किया था और दूसरा कि जसपुर का आदमी लोग, वो लोग भी मदद किया था, ठीक है। तो इस तरह से दो जगह के लोग का मदद हो गया और जो अंग्रेजों को जो मदद आया था वो आता सासाराम से आया था। बस एक चीज़ और बता रहे हैं वैसे, जो शाहाबाद का जो इलाका कहते हैं तो वो बेसिकली इलाका भोजपुर का इलाका है, बिहार का जो भोजपुर का इलाका है वो। और भोजपुर जो पुराना भोजपुर था अभी चार डिस्ट्रिक्ट में बटा हुआ है, अभी तो एक भोजपुर हो गया जिसका मुख्यालय आपका आरा में है, ठीक है। दूसरा आपका बक्सर हो जाता है, तीसरा सासाराम हो जाता है और चौथा कैमूर हो जाता है। तो जो पुराना आपका जो शाहाबाद था उससे आपको चार डिस्ट्रिक्ट निकला हुआ है, भोजपुर, बक्सर, सासाराम और कैमूर, ये चारों जिला पहले शाहाबाद में था वैसे, ठीक है। अब मैप में देखिएगा तो अब क्लियर कट पता चलेगा कि शाहाबाद कहाँ पे है और कैसे सोन नदी को पार करके तुरंत लोग पलामू पहुंच जाता था या गढ़वा पहुंच जाता था। तो गढ़वा भी आखिर पहले पलामू में ही था वैसे, ठीक है, तो इसलिए आना ही लोग का बहुत आसान था वैसे, ठीक है। तो इतना ही था बेसिकली वैसे, ठीक है। अब एक चीज और बता दे रहे हैं कि कौन सा जो आदिवासी लोग किस किस जगह पे आंदोलन को किया था वैसे। तो हजारीबाग में देखिए, तो हजारीबाग में आपका संथाल लोग किया था, भूयान लोग किया था, कुर्मी लोग किया था, चौहाड़ लोग किया था, ठीक है। संथाल, भूया, कुर्मी, चुहाड़ और टिकैत लोग भी था, ठीक है। संथाल परगना में देखिए तो आपका सिर्फ और सिर्फ संथाल लोग किया था। रांची में तो ये लोग था, क्या कहते हैं कि जो सैनिक लोग था वो लोग किया था। बाकी विश्वनाथ शाही कर लीजिए, आपका पं क्या गणपत राय ले लीजिए, फिर आपका उमराव सिंह ले लीजिए और आपका शेख भिखारी ले लीजिए, ये लोग किया था मुख्यतः ये लोग रांची में। उसके बाद सिंहभूम में कर लीजिए तो सिंहभूम में आपका संथाल लोग था, नहीं मानभूम में, ये मानभूम में संथाल लोग था, बाकी जो नीलमणि सिंह राजा है वो था वैसे। सिंहभूम में मुंडा लोग था, हो लोग भी था, ठीक है, मुंडा जन अदर्स है, मुंडा लोग था, हो लोग था, कुछ दूसरा आदिवासी लोग भी वो लोग भी था, और अर्जुन सिंह तो था ही वैसे। पलामू में देखिए तो नीलांबर पीताम्बर था, मतलब वही करवा खरवार में कर लीजिए, बाकी चेरो लोग था। तो ये लोग वो आदिवासी था जिसका विद्रोह को किया था, ठीक है। तो <clears throat> अब चूंकि हम वैसे ही सुना दिए थे तो नोट्स को एक बार फिर से दिखा देते हैं, ठीक है, क्योंकि उसका अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले सकते हैं वैसे, ठीक है। तो एक एक करके हम धीरे धीरे हम दिखा देते हैं, क्योंकि नोट्स से पढ़ाया नहीं है, हम जी बस याद था, हम बस बताते चले गए कहानी के रूप में, तो इसको एक बार दिखा दे रहे हैं वैसे, ठीक है। तो ये हो गया, ये एक पेज, दो पेज, तीसरा पेज, चौथा पेज, पांचवा पेज, छठा पेज, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, और यहाँ से तो चलिए है आगे, क्योंकि पलामू आ गया ये, ठीक है? <clears throat> या फिर इसको भी ख़त्म कर देते हैं इसी ये पे। ये बारहवां पेज, ये तेरहवां पेज, ठीक है? और ये चौदहवां पेज जहाँ ये ख़त्म हो रहा है, ठीक है? अब इसको जो परिणाम है, तब इसके परिणाम को भी देख लेते हैं, ये थोड़ा दूसरे जगह है। ये है। <clears throat> तो यहाँ पे इसका परिणाम दिया हुआ है कि इस आंदोलन का परिणाम क्या हुआ था, ठीक है? वैसे इससे पहले थोड़ा सा स्वरूप को भी डील कर लेते हैं वैसे, ठीक है? स्वरूप के बारे में कुछ लोग कहते हैं सैनिक विद्रोह तो चलिए सैनिक विद्रोह तो था, सैनिक लोग किया था। कुछ लोग कहता है कि चलो आम जनता का विद्रोह था तो आम जनता का भी विद्रोह था, ठीक है? कुछ लोग में ये भी कहा जाता है कि चलो हिंदू मुस्लिम का भी षड्यंत्र था तो हिंदू मुस्लिम वाला नेशनल वाला में आ जाता है, जो पूरे देश में अठारह सौ सत्तानवे क्रांति हुआ था, झारखंड में उतना लागू नहीं हुआ था क्योंकि मुस्लिम लोग का उतना एक्टिवनेस नहीं था वैसे। बाकी कुछ लोग कहते हैं कि सामंतों का विद्रोह था तो हाँ सामंत लोग पार्टिसिपेट किया था तो एक हिस्सा ये भी था वैसे, ठीक है। और कुछ लोग कहता है कि अंग्रेज़ों के विरुद्ध संघर्ष था तो हाँ ये था। कुछ लोग कहता है आदिम आदिम लोग और मतलब जो सब लोग और असभ्य के बीच में संघर्ष था तो हाँ सब और असभ के बीच में कह सकते हैं कुछ हद तक था। वैसे अंग्रेज़ों को सभ्य भी कैसे कहें, भारतीय संस्कृति या सभ्यता इतना पिछड़ा नहीं था कि वो लोग को उतना सभ्य माना जाए तो ये भी कहीं ना कहीं गलत हो जाता है वैसे, ठीक है। तो ये सब बेसिकली आपका जो स्वरूप वाला चीज़ था, बाकी परिणाम में देखते हैं, करीब इसमें दस पॉइंट के आसपास इसमें है, ठीक है। तो सबसे बड़ा परिणाम इसका ये था कि इसको जो नेतृत्व दिया था, जो लीडर लोग था, जितना वीरता से लड़ा था, उससे बाद का जितना आंदोलनकारी हुआ था, सब लोग इससे प्रेरणा लिया था और फिर इस आंदोलन मतलब स्वतंत्रता का आंदोलन को किया था, ठीक है। तो ये प्रेरणादायक चीज़ था सबों, सभी के लिए। तो ये आपका पहला पॉइंट हो जाता है। दूसरा पॉइंट आपका ये है कि इस आंदोलन के बाद जो ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में सत्ता था, उसको रानी विक्टोरिया जो वहाँ की अंग्रेज़, इंग्लैंड की रानी थी, वो सत्ता को अपने हाथ में ले लेती है और उनके प्रतिनिधि के रूप में आपका वायसराय का यहाँ पे नियुक्ति होता है। ये दूसरा पॉइंट है। तीसरा पॉइंट ये है कि एक इलाहाबाद में एक आपका मीटिंग बुलाया जाता है और वहाँ पे रानी विक्टोरिया का जो एक अभिभाषण कई या भाषण कई उसको पढ़ के सुनाया जाता है, उसमें यह था कि जितना लोकल राजा लोग था उससे जितना संधि हुआ था सबको मान्यता देता है अब आपका इंग्लैंड जो रानी, ठीक है। अब रानी के साथ मान्यता देते के साथ जितना राजा लोग था यहाँ पे, अब सब लोग अब इंग्लैंड का जो रानी है उसके नीचे आ जाता है, ठीक है। ये हुआ।
दूसरा पॉइंट, ये तीसरा पॉइंट। चौथा में होता है कि जितना आंदोलनकारी था सबका ज़मीन को ये लोग छीन लेता है, ठीक है, और कुछ दूसरों में बांट देता है जो सपोर्ट किया था, ठीक है। तो जैसे नेता कौन कौन था जो आपको विद्रोह किया था, विश्वनाथ शाही, पांडे गणपत राय, आपका उमराव सिंह, शेख भिखारी, अर्जुन सिंह, नीलांबर पीताम्बर। तो ये लोग का ज़मीन को क्या करता है कि अंग्रेज़ सरकार छीन लेता है, ठीक है। अब बांटता किसमें है, तो <clears throat> जैसे कि आपका विश्वनाथ शाही आपका गद्दारी किया था तो वो लोग को कुछ हद तक आपको मिल जाता है, ठीक है। बाकी फिर आपको जो दूसरा राजा और लोग था तो मानभूम का राजा लोग है तो वो लोग को कुछ मिल जाता है। फिर आपका नागपुर जो नागवंश का राजा था, जो आपको ये क्या कहते हैं रातू वाला, तो जो जगन्नाथ शाहदेव था, तो इनको एक प्रशंसा प्रशंसा पत्र टाइप का कुछ दिया जाता है, ठीक है। मतलब इसको ज़मीन या इनाम नहीं मिलता है, प्रशंसा इनका किया जाता है किसी न किसी रूप में सपोर्ट करने के लिए इनका, ठीक है। तो बेसिकली वो घाट जो घाटी सब था यहाँ पे रांची के चारों इलाका में, उस पर कहा गया था आप थोड़ा कंट्रोल कीजिए, तो ये कंट्रोल टाइप का किए थे, तो इसलिए उनको प्रशंसा पत्र दिया गया था, ठीक है। तो राजाओं को कुछ आपको इनाम मिल गया वैसे, या जो गुप्तरी किया उन लोग को कुछ इनाम मिल गया, ठीक है। और बाकी होता है कि जो कुछ अंग्रेज़ जो अधिकारी था उसको आपका विक्टोरिया क्रॉस का आपका उपाधि दिया जाता है, ठीक है। जो अधिक, अंग्रेज़ अधिकारी को विक्टोरिया क्रॉस को उपाधि दिया गया, ठीक है। बाकी जो देसी सिपाही था उसको ऑर्डर ऑफ़ मेरिट नाम का एक उपाधि दिया जाता है वो लोग को, ऑर्डर ऑफ़ मेरिट नाम का उपाधि, ठीक है। अंग्रेज़ अधिकारी हैं तो विक्टोरिया क्रॉस, और अगर देसी सेना वाला है, सिपाही वगैरह कुछ है तो आपको क्या मिल रहा है, तो आपको ऑर्डर ऑफ़ मेरिट मिल रहा है, जो मेरिट के लिए आपको मिल रहा है वैसे, ठीक है। बाकी इसके अलावा एक चीज़ और पॉइंट है वैसे, इसको आगे बढ़ा देते हैं वैसे, विक्टोरिया क्रॉस वगैरह तो हो गया, ठीक है, चलिए। <clears throat> हम्म आगे इसमें ये था कि आपको जो ये देश जो झारखंडी में कुछ, झारखंड में कुछ आदिवासी था, कोल था, संथाल था, तो ये लोग को अब सेना में शामिल किया जाने लगा, ठीक है। ये एक और चेंज आया था। उसके अलावा जो बिहार का जो सेना था उस समय में, तो बिहार के अलावा बाहरी लोग को उसमें नहीं लिया जाता था, ठीक है। लेकिन अब ये डिसीज़न लिया जाता है कि जो सिख लोग हैं उसको बिहार वाले जो बटालियन सब है इसमें शामिल किया जाएगा वैसे, ठीक है। और है कि जो गोरखा लोग, नेपाली लोग हैं, वो लोग को भी शामिल किया जाएगा, ये दो हो गया। और तीसरा है कि जो दुसाध कास्ट का आदमी लोग था तो वो लोग को भी निर्णय लिया जाता कि ये लोग को भी शामिल किया जाएगा। और वो लोग की बेसिकली इसलिए किया जाता था क्योंकि वो लोग अछूत वाला कैटेगरी में आता था, तो अछूत कैटेगरी में था तो ज़ाहिर है अब जो भारतीय समाज है, जो स्ट्रक्चर है, जो जातिवादी स्ट्रक्चर था, उसमें वो लोग परेशान था और नीचे रखा जाता था। तब उसको अगर अपने साथ में मिला लेंगे तो ये लोग साथ देगा वैसे, ठीक है, और साथ देगा, अपने समाज से परेशान है तो ज़ाहिर है कि हम लोग को साथ देगा, तो इसलिए दूसरा लोग भी ले लेता क्योंकि ये भी एक लड़ाकू था और लठैत का थोड़ा बहुत काम करता था, तो इसलिए ये लोग को अपने में शामिल कर लिया। तो कौन कौन शामिल हुआ आपका, कोल या मुंडा का लीजिए, कोल का भी खास करके मुंडा, फिर आपको संथाल लोग को शामिल करता है सेना में, बाकी आपको गोरखा लोग को, सिख लोग को और आपको दुसाद लोग को शामिल करता है, ठीक है। इसके अलावा अब प्रशासनिक सुधार भी होना आपसे शुरू हो जाता है, ठीक है। और जब प्रशासनिक सुधार होता है तो उसमें जो वायसराय का जो काउंसिल था उसमें भी भारतीय मेंबर लोग को मतलब उसमें घुसाया जाना शुरू हो जाता है, ठीक है। धीरे धीरे सिविल सर्विसेज का भी दरवाज़ा खुलना शुरू हो जाता है ये लोग के लिए। लेकिन ये सब सुधार हो रहा था, उसके बावजूद जो आर्थिक जो शोषण हो रहा था वो भी साथ साथ चल रहा था। राजनीति में ऊंचा पद नहीं देना वो सब भी साथ साथ ही चल रहा था। तो सुधार भले हो रहा है इस आंदोलन के इस विद्रोह के बाद, लेकिन शोषण वो साथ साथ चल रहा है, सुधार भी चल रहा है, शोषण भी चल रहा है, ठीक है। तो इतना सारा इस विद्रोह का परिणाम था और फिर बस इतना ही है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.